हेलो व्रेंट्स मैं हूँ आपको दोस्त प्रदीव टाकरे और आप है मेरे यूट्यूब चैनल वर्ता है इस पर आज की वीडियो में हम लोग डिसक्स करने वाले ऑपरेशन नमस्ते जो की इंडियन आर्मी ने लॉंच किया हुआ है और गवर्मेंट को इससे काफी हेल्प मिलने वाली है तो देखते हैं इसमें क्या-क्या मतलब प्रोविजन्स है और क्या-क्या रूल्स है तो इंडियन आर्मी ने आर्मी ने एक्चुली ऑपरेशन लॉंच किया है spread of coronavirus को रोकने के लिए इस operation के अंडर में आर्मी जो है वो गवर्मेंट को help करने वाली है COVID-19 जो deadly disease अभी के लिए माना जा रहा है इस operation में जो है friends 8 quarantine जो है वो बनाने वाले है ये 8 quarantine में से अगर हम एक quarantine की भी बात करें तो ये कोई छोटा मोटा वर्ड नहीं रहने वाला है इसके अंदर काफी सारे beds रहने वाले है जो कि हम आगे discuss करेंगे ये जो है इसके लिए command line भी help करने वाली है command wise जो है इसका मतलब क्या होता है समझ लो friends हमारे इंडिया में क्या है कि army की अभी के लिए six commands active है मतलब नौर्थ वेस्टेन कमांड होती है नौर्थ नौर्दन कमांड होती है ऐसे army की जो है commands रहती है इसके according to something head वागेरा रहेंगा और उसको operate किया जाता है तो हर command near about eight quarantine words बनाएंगी एक जो quarantine word रहता है इसमें क्या क्या रहेंगा वो मैं आपको आगे बताऊंगा बट obviously आपको समझ में आएंगा कि operation नमस्ते का अंडर में कितना बड़ा एक arrangement होने वाला है जो covid-19 के patients रहेंगे उनको isolate करने के लिए facilities of the families of army men have been arranged to visit nearest camp in the case of emergency and away serving the country तो यहाँ पर जो first इसका provision है कि other patient के साथ साथ जो army personnel की families और उनके members रहते हैं उनको भी यहाँ पर पहला provision दिया जाएंगा अगर उनको covid-19 जो है वो हो जाता है यह कोई cases positive होते हैं उसके बाद में जो other persons को है preference दिया जाएंगा उसके बाद में friends यहाँ पर कुछ guidelines army ने issue की है ताकि जो army personnel है वो यह service देते वक्त उनको covid-19 नहीं होना चाहिए और जो social distancing है वो maintain होना चाहिए इसलिए army personnel और उसके बाद में वहाँ पर जो भी patients आएंगे उनके लिए भी operational guidelines कुछ कुछ दी हुई है जो कि सभी को वो follow करनी पड़ेंगे उसके बाद में यह कुछ ऐसा army camp का quarantine ward रहने वाला है friends इस एक जो मतलब ward रहेंगा इसमें कितना क्या capacity है तो overall मैं आपको अभी explain कर देता हूँ तो जैसे friend इसमें क्या होता है एक contingency plan बनाया गया है six hour notice पे मतलब just within a short time यह design किया गया है और overall जो है इसका plan बनाया गया है तो यहाँ पर क्या होँगा friend एक quarantine ward में 45 isolated beds होने वाले है 10 ICU होने वाले ICU beds जो होते हैं मतलब complete isolation field उसके बाद मेडिकल टीम जो है mobilization medical team जो है वो भी arrange होने वाली है मतलब stretchers वागेरा रहते हैं ambulances रहते हैं वो भी काफी मतलब within a short time जो है वो arrange करेंगे अभी इतना जो सब arrangement दीकरा है यह उनली एक ward का है एक ward के लिए ऐसे eight quarantine ward एक इसमें बनने वाले एक command के अंडर में बनने वाले तो वैसे six actual हमारे active commands है और आगे चलके वह eight commands बनने वाली आर्मी की तो obviously इसको अगर हम multiply करते हैं तो काफी ज्यादा बड़ी arrangement यह बनने वाली है यह आर्मी परसोनल उनके families और साथ में जो other persons है COVID-19 से content तो government के जो hospitals और private hospitals को काफी help मिलने वाली है इससे उसके बाद में यह जो plan है यह मतलब COVID-19 का spread और contain करने में काफी help करने वाला है उसके बाद में friends यह plan कोई नया नहीं है एक्चुली मतलब इंडिया में first time start नहीं हुआ है इस टाइप के operation बहुत सारी countries ने already चालू किये थे तो यह one of the unique हम लोग जैसे एक plan का एक मतलब जिसको outline लिया हुआ है ऐसा consider कर सकते है बट overall जो है यह काफी helpful रहने वाला है government के लिए सभी citizens के लिए और सभी लोगों के पसंद आया होंगा friends अगर पसंद आता है तो like कीजिए नहीं पसंद आता है तो dislike कीजिए डिसलाइक क्यों किया comment box में बताएगा और चैनल सब्सक्राइब करना तो बनता है so thank you so much friends